एडटेक स्टार्टअप बायजू के शेयर धारकों की 23 फरवरी को हुई असाधारण आम बैठक का नतीजा सामने आ गया है। स्टार्टअप की parent company Think and Learn Private Limited के निवेशकों ने फाउंडर और सीईओ बायजू रवींद्रन की लीडरशिप वाले मैनेजमेंट को कंपनी के बोर्ड से बाहर कर दिया है। प्रोसेस जनरल एटलांटिक और पीक एक्सएसवी जैसे कई ब्लू चिप निवेशकों ने ईजीएम में सीईओ बायजू रवींद्रन को हटाने के लिए मतदान किया। सूत्रों ने मनी कंट्रोल को बताया कि लगभग साठ प्रतिशत शेयर होल्डर वाले निवेशकों ने कंपनी में लीडरशिप और गवर्नेंस में बदलाव के प्रस्ताव को पारित करने के पक्ष में मतदान किया। ईजीएम में बायजू रवींद्रन, उनकी पत्नी और को फाउंडर दिव्या गोकुलनाथ और भाई रिजू रविंद्रन ने हिस्सा नहीं लिया था। ये तीनों कंपनी के बोर्ड में हैं। रविंद्रन, उनकी पत्नी और भाई के पास कंपनी में 26 प्रतिशत हिस्सेदारी है। उन्हें बाहर करने की मांग करने वाले निवेशकों की जून 2022 तक कंपनी में 30 प्रतिशत से अधिक हिस्सेदारी थी। ईजीएम में निवेशकों ने संकटग्रस्त एडटेक स्टार्टअप की लीडरशिप में सुधार करने, बोर्ड को रिकॉन्स्टिट्यूट करने और प्रशासन से जुड़े कथित उल्लंघनों की फोरेंसिक जांच शुरू करने के लिए प्रस्ताव पारित किए। प्रोसेस के एक प्रवक्ता ने कहा कि आज 23 फरवरी की ईजीएम में शेयर धारकों ने वोट के लिए रखे गए सभी प्रस्तावों को सर्वसम्मति से पारित कर दिया है। इनमें Byju's में मौजूद प्रशासन, वित्तीय कुप्रबंधन और अनुपालन मुद्दों के समाधान के लिए अनुरोध, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का पुनर्गठन और कंपनी की लीडरशिप में बदलाव जैसे प्रस्ताव शामिल थे। ईजीएम लगभग चार घंटे तक चली और प्रस्तावों पर मतदान के बाद समाप्त हुई। हालांकि शुरुआत में इसे कई व्यवधानों का सामना करना पड़ा क्योंकि अज्ञात लोगों ने बैठक में तोड़फोड़ करने की कोशिश की। हालांकि शुक्रवार को होने वाली वोटिंग का नतीजा तेरह मार्च तक लागू नहीं होगा। उस दिन कर्नाटक हाई कोर्ट कुछ निवेशकों के कदम को चुनौती देने वाली रविंद्रन की याचिका पर सुनवाई करेगा। हाईकोर्ट ने 21 फरवरी को Byju's में 32 प्रतिशत से अधिक हिस्सेदारी रखने वाले शेयर धारकों की ओर से सामूहिक रूप से बुलाई गई ईजीएम पर रोक लगाने से इंकार कर दिया। बयान में निवेशकों ने यह भी कहा कि वे अपना मामला कर्नाटक हाई कोर्ट में पेश करने की योजना बना रहे हैं। Byju's ने ईजीएम को प्रक्रियात्मक रूप से अमान्य और कंपनी के नियमों व शेयरधारकों समझौता का उल्लंघन बताया था। Byju's के प्रवक्ता ने कहा, बायजू रविंद्रन या कोई अन्य बोर्ड सदस्य इस अमान्य ईजीएम में शामिल नहीं होंगे। इसका मतलब है कि इसके बावजूद भी ईजीएम बुलाए जाने पर उसमें जरूरी कोरम नहीं होगा और एजेंडा पर चर्चा या मतदान को आगे नहीं बढ़ाया जा सकता। हालांकि इन्वेस्टर सोर्सेज ने दावा किया कि ईजीएम वैध है और पूरी तरह से कानून के अनुरूप है। Byju's का 20 करोड़ डॉलर का राइट्स इश्यू पूरी तरह से सब्सक्राइब हो चुका है। Byju's ने 22 से 25 करोड़ डॉलर की एंटरप्राइज वैल्यूएशन पर इक्विटी राइट्स इश्यू के माध्यम से 20 करोड़ डॉलर जुटाने के लिए इस साल जनवरी में राइट्स इश्यू लॉन्च किया था। पिछले एक साल में Byju's को कई वित्तीय परेशानियों का सामना करना पड़ा। ऑडिटर के इस्तीफे देने, ऋणदाताओं की ओर से दिवाला कार्रवाई शुरू होने सहित अन्य चुनौतियां भी स्टार्टअप के सामने आई हैं। Byju's की वैल्यूएशन वर्ष 2022 में 22 अरब डॉलर थी, अब ये घटकर 20 करोड़ डॉलर पर आ गई है। ईजीएम नोटिस को General Atlantic, Peak XSV, Sofina, Chain, Zuckerberg, Owl और सैंड्स का सपोर्ट था। नोटिस में कहा गया कि शेयरधारक मौजूदा लीडरशिप में भविष्य में स्टार्टअप की स्थिरता को लेकर बेहद ज्यादा चिंतित हैं।